हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और सांसद Digvijaya Singh हैं। दिग्विजय जी, पहली बार संसद में पिछले पाँच साल से जिसकी मांग की जा रही थी उसको आपने उठाया है। EWS के सरलीकरण का मामला, क्या मांगे थी और क्यों ये इतना जरूरी बन गया है?
आ, मेरे लिहाज से मौजूदा नरेंद्र मोदी जी की भाजपा सरकार की एक सबसे बड़ी उपलब्धि यही है कि उन्होंने उन परिवारों के लिए भी शासकीय सेवा में आरक्षण दिया जो अनारक्षित वर्ग के हैं, लेकिन आर्थिक रूप से गरीब हैं। इसलिए मैंने इसे उपयुक्त समझा कि राज्यसभा में इस बात, इस मुद्दे को उठाया जाए। अब जो शर्तें EWS के अनारक्षित परिवारों के लिए लगा दी गई हैं, उनमें और OBC में समानता होनी चाहिए। ये उचित नहीं है कि जो शर्तें OBC के लिए हैं इस आरक्षण को का लाभ लेने के लिए, वो EWS के जो अनारक्षित वर्ग है उनके लिए नहीं हो। इसलिए मैं तो सरकार से मांग करूँगा कि जब इतना आपने कर दिया है तो इतना और कर दीजिए कि जो शर्तें केंद्र सरकार की पिछड़ा वर्गों के बच्चों को शासकीय सेवा में आने के लिए उपलब्ध हैं, वही शर्तें अनारक्षित वर्ग के जो गरीब परिवार के बच्चे हैं उनको भी वही शर्तें लागू की जाए और शर्तें उनको लागू ना किया जाए।
अ, सर, अभी उत्तराखंड ने यूसीसी पास कर दिया है अपनी विधानसभा में, क्या इसका इम्पैक्ट पड़ने वाला है और आप इसको किस नजरिए से देखते हैं?
देखिए, कॉमन सिविल कोड हमारे संविधान का अंग है, लेकिन कॉमन सिविल कोड में जब तक सभी धर्म संप्रदाय के लोगों को शामिल ना किया जाए, उसमें ये विवाद की स्थिति निर्मित हो जाएगी। मैंने ड्राफ्ट नहीं देखा है, उन्हें ड्राफ्ट सर्कुलेट करना चाहिए और उत्तराखंड के हमारे जो कांग्रेस पार्टी के लोग हैं वो इसका स्टडी करके और केंद्रीय नेतृत्व से चर्चा करके उसमें अपना मत देंगे।
कैमरा पर्सन अमित के साथ अभिषेक आनंद, दिल्ली, आज तक।